तो जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि कैश बुक क्यों इंट्रोड्यूस किया गया था accounts में, हमारे फादर ऑफ accounts जो माने जाते हैं लुका पैसोलिन, क्या वजह थी जिनकी वजह से उन्होंने कैश बुक को इंट्रोड्यूस कराया था। तो ये सारी बेसिक चीज़ें हमने लास्ट लेक्चर में कवर कर ली थी। अब जैसा कि मैंने आपको वादा करा था, इस लेक्चर में मैं आपको कराने वाला हूँ कुछ एक question simple column cash book का, जिसमें मैं दोनों कॉन्सेप्ट के से समझाऊंगा आपको कि कैसे सॉल्व करते हैं। पहला रियल अकाउंट के थ्रू और दूसरा जर्नल एंट्रीज के थ्रू। तो I hope you all guys are ready and let's start. Hello everyone, as you know my name is ravirana and you all are watching your YouTube channel rGurukul. आज हम सॉल्व करने वाले हैं ये वाला क्वेश्चन। इसे सॉल्व करने से पहले एक बार हम देख लेते हैं कैश बुक का फॉर्मेट। अब बेसिकली क्या है, पूरे accounts में दो ही टाइप के सबसे ज़्यादा फॉर्मेट्स होते हैं। पहला जो जर्नल में यूज़ करा गया है और दूसरा जो कि हम कैश बुक में यूज़ करने वाले हैं। कैश बुक वाला जो है ये काफ़ी जगह रिपीट हुआ है, जैसे कि हम लेजर में जितने भी अकाउंट बनाते हैं उसमें इस टाइप का फॉर्मेट यूज़ करते हैं, बैलेंस शीट में हम इस टाइप का यूज़ करते हैं, पार्टनरशिप में हम इस टाइप का यूज़ करते हैं, मतलब कि काफ़ी जगह जगह इस टाइप का फॉर्मेट यूज़ होता है। और इसको बोलते हैं, वैसे मेरे को इनका ऑफिशियली नेम नहीं पता, पर इसको हम जनरली टी शेप अकाउंट बोलते हैं। जैसे कि एक बार चलो आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। इसको बोलते हैं टी शेप का अकाउंट, मतलब कि अभी मैं आपको वन कॉलम कैश बुक का बना के दिखाता हूँ। आपको इसको थॉरली समझाऊंगा भी कि इसको बनाते क्यों हैं, इसके पीछे बनाने का लॉजिक क्या है कि इतने सारे कॉलम ही क्यों बनाए, इनके अलावा कुछ एक्स्ट्रा ऐड क्यों नहीं कर सकते थे या कम ऐड क्यों नहीं कर सकते थे। ये है कैश बुक का फॉर्मेट जो कि यूज़ होता है। अब मैं आपको बता दूं कि एक, एक एग्जाम्पल लेते हैं। आपके पापा ने आपको पूरे हफ्ते के लिए एक कुछ पैसे दिए और उनके लिए बोला कि आप मेरे को पूरा लिखा हुआ दिखाओगे कि आपने किस हिसाब से खर्च करा। अब कैश बुक मतलब उन्होंने कैश दिया है तो ऑब्वियसली बात है आप कैश ही खर्च करोगे और कैश की ही एंट्री करोगे। तो इसमें सबसे पहले आपने पूरे हफ्ते का खर्च कर दिया। अब जब आप एंट्री करने बैठे हो तो क्या लिखोगे, सबसे पहले अलग-अलग ट्रांजैक्शंस लिखोगे, तो उसमें पहले डेट का होना ज़रूरी है। तो इसमें हमेशा पहले आ जाती है डेट, फर्स्ट आ जाता है डेट, फिर सेकंड जो आता है कैश बुक में वो आता है रिसीट, कहाँ से हमें रिसीव हुआ, तो पापा ने हमें दिया तो वहाँ से रिसीव हुआ। फिर आता है वाउचर नंबर, ये ज़रा बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए होता है वाउचर नंबर, लेजर फोलियो, ये आप इतना ध्यान मत दो। फिर आता है अमाउंट, कि आपने कितना अमाउंट रिसीव हुआ है। इस साइड रिसीवेबल वाला अमाउंट लिखा जाएगा क्योंकि ये रिसीव वाली साइड है। दूसरी साइड भी, अब इस साइड जब रिसीव वाली साइड लिख दी तो दूसरी साइड भी पेमेंट की साइड लिखोगे नहीं लिखोगे, तो सिंपल अब दूसरी साइड भी आप सिंपल यही लिख दोगे, पहला कहाँ पे करा उसकी date, payment, voucher number, ledger folio और अमाउंट। ये होता है बेसिकली इसका पूरा फॉर्मेट। अब इसको आप अच्छे से समझ लेना। अब एक बार आप क्वेश्चन देख लो कि क्वेश्चन कैसे कैसे है, उसके बाद हम सॉल्व करते हैं। इतने में इस फॉर्मेट को ढंग से ड्रॉ कर लेता हूँ। तो अब हमारा CashBook का फॉर्मेट बन के हो चुका है एकदम रेडी। तो एक बार आप शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी कैश फॉर्मेट की लेफ्ट साइड है वो है हमारा डेबिट बैलेंस, और जो हमारी राइट साइड होती है वो होती है क्रेडिट बैलेंस। ये आपको हमेशा याद रखना है, left side debit balance, right side credit balance. अब मैंने आपको बताया था लास्ट लेक्चर में कि मैं आपको दो तरीकों से बताऊंगा CashBook को सॉल्व करना। तो पहला जो कॉन्सेप्ट, पहला जो तरीका है वो है रियल अकाउंट के थ्रू। तो अभी मैं रियल अकाउंट के थ्रू ही आपको बता रहा हूँ। तो इसमें पहली ट्रांजैक्शन क्या है, कैश इन हैंड। पापा ने आपको पैसे दिए थे तो अब आपके हाथ में कैश है, तो उसकी एंट्री करते हैं सीधा। जब कैश है तो उसकी एंट्री क्या होगी, मतलब ऑलरेडी हमारे पास है तो डेबिट बैलेंस होएगा 2017 May 1 to balance brought down, मतलब कि हमारे पास बैलेंस है कितना, 40,000 का। अब नेक्स्ट एंट्री क्या है, मई फिफ्थ को एंट्री हुई है कैश रिसीव फ्रॉम स्वाति, मतलब हमारे पास कैश आया है, कैश रिसीव हुआ है किससे, स्वाति से। तो यहाँ पे क्या है, हमारा कैश इंक्रीज हो रहा है क्योंकि स्वाति से आया है। तो जब कैश इंक्रीज होगा मतलब एसेट इंक्रीज हो रहा है, और एसेट इंक्रीज होता है तो क्या है, डेबिट बैलेंस। तो इसको भी क्या लिखेंगे, डेबिट साइड, क्योंकि डेबिट कम्स इन और क्रेडिट गोज आउट। तो इसे लिखेंगे इस साइड मई 5 टू। अब जब CashBook में तो रिकॉर्ड कर रहे हैं पर रिसीव किससे हुआ है, स्वाति से, तो हम स्वाति का नाम लिखेंगे, स्वाति अकाउंट। कितना रिसीव हुआ है, 4000। नेक्स्ट एंट्री क्या है, मई 7 को पेड वेजेस इन कैश। हमने किसी को कैश में पे करी है वेजेस, हमारे पास से कैश किसी को गया है, वो कोई भी हो सकता है, जो हमारे घर में आते हैं काम करने, उन्हें हमने वेजेस पे करी, तो हमारे पास कैश नाम का असेट कम हो रहा है, तो क्या होगा, क्रेडिट बैलेंस, क्योंकि डेबिट कम्स इन और क्रेडिट गोज आउट। तो इसको लिखेंगे क्रेडिट साइड, मई 7 की डेट डालेंगे, पेड वेजेस टू कैश, तो क्या पे करी हमने, बाय वेजेस अकाउंट, हमने पे करी है वेजेस कितने की, 2000 की। अब नेक्स्ट एंट्री है मई 10 की, purchase goods from Shashikala for cash, मतलब कि हमने शशिकला से परचेज करें गुड्स किसमें, कैश में। तो जब हमने परचेज करे हैं तो कैश हमारे पास से गया है, और ये हमारे पास भले ही हमारे पास परचेज गुड्स नाम का एसेट बढ़ रहा हो, पर हम क्या बना रहे हैं, कैश बुक। तो कैश बुक के नज़रिए से देखना है हमें कि कैश कम हुआ है नहीं हुआ। तो जो यहाँ पे हमारा कैश कम हुआ है तो हमारे कैश नाम का एसेट कम हुआ है, तो वही rule same, debit comes in credit goes out, तो इसे क्रेडिट साइड लिखेंगे मई 10 को, मई 10 बाय परचेजेस अकाउंट कितने के, 6000, 6000। नेक्स्ट क्या है अपना, sold goods for cash. May 15 में हमने गुड्स को सेल कर दिया है किसी को। अब हमने सेल कर दिया तो उ-, उसने हमें पैसे दिए होंगे। इसमें क्लियरली बोला गया है कि कैश में पेमेंट हुई है, मतलब हमारे पास कैश आ गया, तो कैश क्या हो गया, इंक्रीज। अब जब इंक्रीज होगा तो क्या, डेबिट बैलेंस, तो हम इसे क्या देंगे, डेबिट बैलेंस। डेट क्या है, मई 15, टू सेल हुआ है तो सेल्स अकाउंट में डालेंगे हम। जैसे हमें परचेज हुआ तो परचेज अकाउंट में डाला और सेल हुआ है तो सेल अकाउंट में, तो ये क्या है, 9000। नेक्स्ट क्या है, मई 18 को परचेज करा है हमने कंप्यूटर। अब कंप्यूटर परचेज करा है, यहाँ पे जब तक कैश बुक में क्लियरली मेंशन ना हो कि क्रेडिट ट्रांजैक्शन है तो हम मान के चलते हैं वो कैश ही ट्रांजैक्शन है, मतलब ट्रांजैक्शन कैश की ही है, तो इसे हम कैश ट्रांजैक्शन में करेंगे। अब परचेज करा है कंप्यूटर तो कैश गया है हमारे पास से, तो इसको लिखेंगे हम क्रेडिट साइड, क्योंकि credit comes in, oh sorry debit comes in और क्रेडिट गोज आउट, तो बाय कंप्यूटर 15,000। अब हमारी यहाँ पे सारी की सारी एंट्रीज ख़त्म हो गई हैं, तो इस अकाउंट को टैली कर देते हैं। आपको एक और बात बताना चाहता हूँ मैं कि सिर्फ कैश बुक ही है जो टैली होती है, नहीं तो कोई और बुक टैली नहीं होती। मतलब सेल्स बुक की बात करें, परचेजेस बुक की बात करें, परचेज रिटर्न, सेल्स रिटर्न, ये कोई सी भी टैली नहीं होती है। तो अब इसको ज़रा एक बार टैली कर लेते हैं। टैली मतलब टोटल कर लेते हैं। अब टोटल आ रहा है 53,000 डेबिट साइड का, क्रेडिट साइड का आ रहा है 23,000, क्रेडिट साइड का आ रहा है 23,000। पर जब हम टैली करते हैं तो हमारा जो टोटल अमाउंट है वो दोनों साइड क्रेडिट और डेबिट साइड दोनों साइड इक्वल आना चाहिए। तो यहाँ पे हम कितना लिख देंगे, 53,000। आपको थोड़ा दिख नहीं रहा होगा मेरी वजह से, तो ये थोड़ा ऊपर कर देता हूँ मैं। अब 53,000 पर हमारा जो क्रेडिट साइड का टोटल है वो क्या आ रहा है हमारा 23,000। अब 53 को 23,000 में से माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, 30,000। ये 30,000 तो बच गया अब हमारा। अब इसका क्या करेंगे, ये होता है हमारा बैलेंस कैरिड डाउन, मतलब कि जो हमारा बच गया। हमारे पापा ने कितने दिए थे, पहले लिख लेते हैं बैलेंस कैरिड डाउन। हमारे पापा ने दिए थे हमने हमको 40,000 और अब हमारे पास कितने बचे हैं, 30,000। और हमारा जितना भी खर्चा था वो 23,000 का हमारे से एक्सपेंस हो चुका है। अब आप सोचोगे कि डेट कौन सी डालेंगे, तो इसमें मंथ के एंड की डेट डालेंगे जो कि है 31 मई, मई 31। यहाँ पे हमारा हो चुका है फर्स्ट कॉन्सेप्ट कंप्लीट। अब हमार, हम सेकंड कॉन्सेप्ट जो कि journal के थ्रू करने वाले हैं हम, उससे हम देखेंगे। अब एक बार फॉर्मेट ड्रॉ कर लेता हूँ और आप भी जल्दी से करिए, उसके बाद हम देखते हैं सेकंड कॉन्सेप्ट। अब हम करेंगे journal वाले फॉर्मेट से। तो इसमें पहले journal वाला जो फॉर्मेट होता है सेकंड वाला, उसमें क्या करते हैं हम, पहले दो स्टेप होते हैं। पहले पास करते हैं journal एंट्री और सेकंड रिकॉर्ड करते हैं कैश बुक में। आपको लग रहा होगा कि ये बहुत लंबा प्रोसीजर है, पर ये बहुत ही इजी है। आपको एक बार अच्छे से समझ आ गया तो आप इजीली दो सेकंड में कर लोगे। इवन उसमें एक बार को कंफ्यूजन हो सकती है पहले वाले realaccount में, पर journal वाले में बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होगी। तो एक बार इसको देख लेते हैं हम। पहली एंट्री तो आपको पता ही है 2017 की, balance brought down May 1 to balance brought down 40,000। अब हम एक बार इनकी journal एंट्रीज पास करके देखते हैं। एक बार रफली इनकी journal एंट्रीज पास कर लेते हैं, उसके बाद करेंगे। Second, receive cash from Swati. अब इसकी journal एंट्री क्या होगी, रिसीव हुआ है कैश फ्रॉम स्वाति, तो cash account debit to Swati account, Swati account कितना, 4,000, 4,000। कैश आया स्वाति से, कैश नाम का असेट हुआ तो डेबिट, और स्वाति किससे आया है, स्वाति से, तो उसे करेंगे हम क्रेडिट। नेक्स्ट है पेड वेजेस इन कैश। अब जब हम किसी को कैश पे कर रहे हैं, मतलब हमारा कैश नाम का एसेट कम हो रहा है, तो जब एसेट कम होता है तो क्या करते हैं हम, उसे क्रेडिट बैलेंस दे देते हैं। तो इसको क्या करेंगे, टू कैश। अब किस चीज़ में हमारा जा रहा है वेजेस, और वेजेस हमारा क्या है? एक्सपेंस, मतलब हमने किसी की सर्विसेज ली और उसके बदले में उसे वेजेस पे कर रहे हैं। तो जब वेजेस इंक्रीज होती हैं, मतलब सॉरी, जब एक्सपेंस इंक्रीज होते हैं तो क्या होता है? डेबिट बैलेंस, और जब एक्सपेंस डिक्रीज होते हैं तो क्रेडिट बैलेंस। तो वेजेस नाम का जो एक्सपेंस है वो इंक्रीज हो रहा है तो उसको क्या होगा? डेबिट बैलेंस। कितने रुपयों का है? 2000। तो यहाँ पे भी कर देंगे एंट्री 2000, 2000। नेक्स्ट है purchase goods from Shakila for cash. यहाँ पे हमारे गुड्स क्या हैं? एसेट। गुड्स एसेट होते हैं, तो गुड्स जो हैं वो इंक्रीज हुए हैं जब हमने परचेज करे तो, तो गुड्स नाम का एसेट इंक्रीज हुआ, पर उसके बदले जो हमने कैश पे करा है तो कैश नाम का एसेट डिक्रीज हुआ। तो जब वो एसेट इंक्रीज हो गया उसको हम डेबिट बैलेंस दे देंगे, और जो डिक्रीज हो गया एसेट उसे क्रेडिट बैलेंस। तो गुड्स को क्या बोलते हैं? Purchases. Purchases account debit to cash. Cash नाम का एसेट कम हुआ है तो हमने कैश कम कर दिया। अब कितने में परचेज करा है? 6000, 6000, दोनों साइड एंट्री कर देंगे 6000 की। नेक्स्ट है सोल्ड गुड्स फॉर कैश। हमने गुड्स नाम के एसेट सेल कर दिए कैश में, तो जब हमने सेल करे तो कैश हमारा जो एसेट है वो इंक्रीज हुआ, पर उसी जगह पे जब हमने सेल कर दिए तो हमारे पास से एसेट किसी और के पास चले गया, वही तो हुआ सेल, तो वहाँ पे हम क्रेडिट करेंगे उसे। तो यहाँ पे जो एसेट इंक्रीज हुआ है उसको डेबिट बैलेंस दे दो, और जो डिक्रीज हुआ है उसे क्रेडिट बैलेंस दे दो। उसके बाद नेक्स्ट आता है फिफ्थ, परचेज कंप्यूटर। कंप्यूटर नाम, कंप्यूटर क्या है? एक एसेट, तो कंप्यूटर नाम का एसेट इंक्रीज हुआ तो एंट्री करेंगे electronics item account debit to cash account, कितने का? 15,000। Fifth electronic items account debit to cash account 9,000, 9,000। अब यहाँ पे आपने सारी एंट्रीज पास कर ली हैं। फर्स्ट टाइम में तो आपको यार ऑब्वियसली बात है, किसी भी चीज़ को सीखते हैं तो उसमें टाइम लगता ही है। अब फर्स्ट एंट्री आपकी क्या है? Cash account debit to Swati. तो यहाँ पे क्या करेंगे, स्वाति इधर से शुरू करते हैं। एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें जो कैश अकाउंट है वहाँ पे एंट्री अलग ही तरीके से होती है। मतलब कि कैश बुक में इस अकाउंट में, इस टाइप के अकाउंट में हमेशा एंट्री ऐसे चलती है। मतलब कि मैं बता ही दूंगा, बाकी आपको वैसे समझ आ जाएगा। बस ये वाला गोला याद रखो कि इधर की साइड से ऐसे चलती है।
अब आपको समझ आ ही जाएगा। पहली एंट्री क्या आती है हमारी, cash account debit to Swati. अब यहाँ पे हमारा cash account debit to Swati fifth to Swati कितने का, फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड। अब नेक्स्ट है हमारा पेड वेजेस इन कैश। इसकी एंट्री क्या है, wages account debit to cash. अब कैश तो हमारा यहाँ पे है, तो यहाँ एंट्री कहाँ पे करेंगे, बाय वेजेस कितने का, टू थाउजेंड। अब देखते हैं नेक्स्ट एंट्री वेजेस की, पेड वेजेस इन कैश। तो यहाँ पे देखो हमने एंट्री क्या करी है, wages account debit to cash account, और यहाँ पे क्या है, सेवन का by wages account debit to Swati. यहाँ पे सीधी एंट्री करी है आपने, पर एक बार को आपको लग रहा है कि हमने उल्टी करी है। देखो यहाँ पे इधर क्या लिखा हमने, वेजेस टू कैश। एक मिनट मैं आपके लिए कलर चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे हमने लिखा wages to cash account, cash और वेजेस, यहाँ पे ये था। नेक्स्ट एंट्री देखते हैं, उसमें आपको और अच्छे से समझ आएगा। नेक्स्ट है purchase goods from Shakila for cash. इसकी एंट्री क्या थी, purchases account debit to cash account. तो हमने कैश में परचेज कराए, तो इसमें लिखेंगे हम टेन को by purchases account, purchases account debit to cash account. समझ आई एंट्री? इसमें क्या है, अमाउंट कितना है, सिक्स थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड। वेजेस कितना थे, टू थाउजेंड हमारे। दो तीन और एंट्रियां देखते हैं, उसके बाद और अच्छे से समझ आएगा। सोल्ड गुड्स फॉर कैश, इसकी एंट्री हमने क्या करी थी, सोल्ड गुड्स टू कैश की cash account debit to sales account. तो पहले हमारा क्या आ गया, यहाँ पे हमारा आ गया, यहाँ पे हमारा आ गया कैश, और यहाँ पे हम लिख देंगे डेट डाल के thirteen to sales account, sales account कितने की, नाइन थाउजेंड। लास्ट एंट्री अपनी purchased computer for rupees fifteen thousand. तो इसकी एंट्री हमने क्या करी थी, इलेक्ट्रॉनिक टू कैश अकाउंट। तो कैश तो अपना है इधर है ही, तो इधर क्या लिख देंगे, एटीन को बाय इलेक्ट्रॉनिक Items to cash, to cash, इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूँ ताकि आपको दिखे 15,000। अब आप कंपेयर कर लो, यहाँ पे आपका आया है 40,000, 4,000, 9,000 और यहाँ पे क्या है, एक बार आप अपने फ़ोन में इसकी फ़ोटो लो और नीचे दिखाता हूँ आप उसकी फ़ोटो लो, सेम है और इन दोनों में ही कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों कॉन्सेप्ट सेम है बाकी। और आपको समझना हो तो वीडियो को दोबारा बैक टू बैक देखना और आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। बाकी आप दोनों कॉन्सेप्ट्स में से कोई सा भी ले सकते हो, दोनों ही आपके अच्छे काम आएंगे। मेरे हिसाब से तो आपको journal देखना चाहिए, क्योंकि उससे एक ही टाइम पे आपकी journal एंट्रीज तो अच्छी हुएंगी हुएंगी और उसके ही साथ CashBook भी आपका अच्छे से क्लियर होगा। तो आज की वीडियो में ये एक क्वेश्चन ही था। And thanks for watching this video and I hope you are really enjoy this video. Please like, subscribe and share करना ज़रूर। So tata and bye bye, God bless you to all.